Hello everyone, welcome back to agriculture political. बहुत बहुत स्वागत है आपका। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो बढ़ते हैं आज के वीडियो की ओर। C R P G first round counselling का रिज़ल्ट आ चुका है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को उनकी सीट्स allotment हो चुकी हैं। कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्हें seat allotment नहीं हुई है, उन्हें सेकंड राउंड की counselling तक का वेट करना पड़ेगा, क्योंकि कई बार आपकी रैंक ज़्यादा होने के कारण आपको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट नहीं हो पाती है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। पहले उन स्टूडेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं जिन्हें कोई भी seat allotment शो नहीं कर रहा है। तो अगर आपको साइट पर कोई seat allotment शो नहीं कर रहा है, इसका बेसिक मीनिंग ये है आपको कोई सीट अलॉट नहीं हुई है, क्योंकि रैंक ज़्यादा होने पर बहुत कॉमन है कि आपको सीट फर्स्ट राउंड में अलॉट नहीं हो पाती है। आप second round, third round, fourth round, even mop up round तक ज़रूर जाइए अगर आपको सीट नहीं मिलती है, क्योंकि चांसेस होते हैं मॉपअप राउंड में आपको मिल जाए बहुत ज़्यादा रैंक होने पर भी। तो अगर आपको सीट नहीं मिली है या शो नहीं कर रहा है तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करिए। और शो नहीं कर रहा है तो उसका बेसिक मीनिंग है आपको सीट अभी अलॉट नहीं हुई है। बात करते हैं उन स्टूडेंट्स की जिन्हें सीट मिल गई है लेकिन वो अपग्रेड कराना चाहते हैं या सेकंड counselling में देखना चाहते हैं कि अगर उन्हें दूसरी और ज़्यादा अच्छे प्रेफरेंस की सीट मिल पाए। तो हम देखते हैं कि सेकंड राउंड ऑफ counselling कब से स्टार्ट होने वाली है। तो फर्स्ट राउंड ऑफ counselling का जो डेट दिया गया था वो 28 दिया गया था, लेकिन जो रिज़ल्ट है वो कल आया है। तो इन जो डेट्स हैं इनमें थोड़ा सा आपको बदलाव देखने को मिलेगा। तो जो पूरी प्रोसेस है फर्स्ट राउंड की, यानी कि आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ आपको जहाँ पर जाके seat allotment करवाना है, तो आपका छः तारीख तक ये पूरा होगा। तो आप दो चार दिन बढ़ाकर अगर देख लें तो ये प्रोसेस आपका सात आठ तक जा सकता है। आई सी आर इसे चेंज करता है तो, क्योंकि ये पूरी तरीके से आई सी आर पे निर्भर है। आई सी आर आपको खुद डेट देगा कि आपको इस दिन जाना है। लेकिन जो सेकंड राउंड ऑफ counselling की डेट है वो नौ तारीख दी गई है। और आपको एक बेसिक चीज़ समझ लेनी है कि जो आपने फ़ी पेमेंट रजिस्ट्रेशन के टाइम पे किया था, बस वही फ़ी पेमेंट आपका रहने वाला है। आपको दोबारा कोई पेमेंट नहीं करना है। आप अपने आप आपकी सेकंड राउंड ऑफ counselling होगी उन स्टूडेंट्स की जिन्हें कोई सीट नहीं मिली है या उन स्टूडेंट्स की जिन्हें अपग्रेडेशन चाहिए। अपग्रेडेशन में आपको सिर्फ वही सीटें मिलेंगी तो आपकी चॉइस फिलिंग में हायर होंगी जो सीट आपको पहले से मिली है उससे। यानी कि अगर आपको थर्ड प्रेफरेंस की सीट मिली है तो आपको अपग्रेडेशन में सेकंड या फर्स्ट प्रेफरेंस की सीट ही मिलेगी, बाकी सीट्स नहीं मिलेंगी। तो जो सेकंड counselling की डेट है वो 9 नवंबर दी गई है आई सी आर की तरफ। लास्टली उन स्टूडेंट्स की बात कर लेते हैं जिन स्टूडेंट्स को सीट मिली है और वो जो सीट मिली है उस पर एडमिशन लेना चाहते हैं, यानी कि वो सीट उनकी पसंद की है।
तो उन स्टूडेंट्स को आपको जो सीट मिली है, आपको सीट एक्सेप्टेंस फ़ीस भरनी है। उसके बाद आपको जाना है उस यूनिवर्सिटी में जिस डेट को आपको दिया जाए, यानी कि मेंशन होगा कि किस डेट को आपको जाना है और उस डेट में आपको जाकर वहाँ पर फाइनल रिपोर्टिंग करनी है, जहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई किए जाएंगे, यानी कि प्रेजेंट होके आपको सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपको वहाँ ले जाने हैं, जो जो आपने अपलोड किए हैं वो आपके चेक होंगे। और उसके बाद आपको जो भी एडमिशन प्रोसेस है वहाँ पर, यानी कि फ़ीस आपको पेमेंट करनी है जो पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी की अलग-अलग होती है, यानी कि आपको जीबी पंत में एडमिशन मिलता है तो वहाँ की आपको जो फ़ीस है वो सबमिट करनी है और उसके बाद आपको एडमिशन मिल जाएगा। और वहाँ अब उसके बाद आप एडमिशन लेने के बाद जो आईसीआर की ज़िम्मेदारी है वो वहाँ ख़त्म हो जाती है। अब जो भी आपका प्रोसेस होगा वो उस यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है, तो क्या वहाँ की फ़ीस है, किस तरीके का वहाँ का फंक्शनिंग है, वो सब आप यूनिवर्सिटी से ही ले सकते हैं। और बाकी एक चीज़ जो बहुत मेजर रोल प्ले करती है वो स्कॉलरशिप। तो स्कॉलरशिप भी आईसीआर का कोई ऑनलाइन प्रोसेस नहीं होता है, आपको उस यूनिवर्सिटी में, जिस यूनिवर्सिटी में आपने एडमिशन लिया है वहाँ जाकर फॉर्म सबमिट करना होता है, तो वहाँ पर आपको पूरी प्रोसेस हो जाती है, काउंसलिंग से लेके स्कॉलरशिप सभी प्रोसेस। टाइम इन्फॉर्मेशन के लिए आप Agriculture political का WhatsApp चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको सही टाइम पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल पाती है। और रजिस्ट्रेशन, counselling, अपग्रेडेशन, ये सारे वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। अगर आपको अपग्रेडेशन से रिलेटेड कोई भी इशू आ रहा है तो वहाँ सारी चीज़ें अच्छे से बताई गई हैं, तो वहाँ आप जाकर देख सकते हैं किस तरीके से डॉक्यूमेंट्स या रिजेक्टेड हो जाते हैं तो कैसे आपको सारी चीज़ें करनी है। होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं जवाब देने का पूरा प्रयास करूंगी। और रियल टाइम इन्फॉर्मेशन के लिए ज्वाइन करिए Agriculture political का WhatsApp चैनल। बहुत बहुत धन्यवाद।